हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों मैं विकास और आप लोग देख रहे हैं Ringkong Tech. दोस्तों आज मैं बताने जा रहा हूं कि जो बीएड का जो सेकेंड राउंड है, यानी एडमिशन का जो सेकेंड राउंड है, उसके लिए कुछ इम्पोर्टेंट नोटिस आई हुई है। तो उसको मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं और उसको दिखाऊंगा कि आप लोग कहां से जाके देख सकते हैं और क्या है नोटिस, ये भी आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि जो B.Ed सेकेंड राउंड admission के लिए क्या नोटिस आया हुआ है और नोटिस में क्या है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप लोग से कुछ रिक्वेस्ट है, आप लोग जो भी माने, रिक्वेस्ट माने या कुछ भी माने, लेकिन मेरे तरफ से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और जो लोग नए हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों ये सभी करते हुए आप लोग को दिखाते हैं और आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए और चलिए देखिए।
दोस्तों चलिए आप लोग को फटाफट मैं बीएड का जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आया है वो मैं फटाफट आप लोग के सामने डाउनलोड करके दिखाता हूँ आप लोग को और बताता हूँ कि क्या क्या आया हुआ है इम्पोर्टेंट नोटिस। तो चलिए मैं फटाफट डाउनलोड कर लेता हूँ, देखिए। और आप लोग को पता नहीं होगा तो भी आप लोग वीडियो देख के आप लोग समझ सकते हैं कहाँ कहाँ जाना है और किस तरह से डाउनलोड करना है। अगर आप लोग को समझ में ना आया हो या फिर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो नोटिस, तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट खुलने के बाद आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पे स्क्रॉल होगा, ठीक है। यहाँ पे स्क्रॉल हो रहा होगा नोटिस, ठीक है। नोटिस बोर्ड इंपॉर्टेंट नोटिस लिखा हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पे। तो यही हम लोग का नोटिस जो आएगा वो यही आएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या नोटिस आया है। तो देखिए दोस्तों ये ऊपर आ रहा है, ठीक है, देख सकते हैं ये वाला। तो इसी को हम लोगों को डाउनलोड करना है। चलिए दोस्तों इसको मैं टच कर दिया, ठीक है। अब इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। क्या है नोटिस, देखिए। देखिए दोस्तों ये है नोटिस, देखिए क्या है नोटिस, आप लोग को पढ़ कर मैं सुना रहा हूँ, ठीक है। और क्या क्या है इस नोटिस में बीएड वालों के लिए जो लोग इस बार अप्लाई किए थे, देखिए, और जिसका भी सिलेक्शन नहीं हुआ था। देखिए विज्ञापन संख्या देख सकते हैं, ठीक है। फिर क्या लिखा हुआ देखिए, शैक्षणिक सत्र 2020-22 में बीएड पाठ्यक्रम बीएड कोर्स में नामांकन हेतु प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से अनुशासित अभ्यर्थियों के नामांकन एवं द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार संबंधित महत्वपूर्ण सूचना, ठीक है। यानी जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए जो है उसके लिए क्या है, महत्वपूर्ण सूचना है, ठीक है। तो क्या सूचना है देखिए, आप लोग मैं पढ़ के सुनाता हूँ, देखिए एक एक करके। शैक्षणिक सत्र, सॉरी, देखिए शैक्षणिक सत्र 2020-22 में बीएड पाठ्यक्रम बीएड कोर्स, ठीक है, में नामांकन हेतु प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से अनुशंसित अभ्यर्थियों एवं संबंधित संस्थानों को दत्त द्वारा सूचित किया जाता है कि नामांकन की पूर्व निर्धारित अंतिम तिथि 31 को दिनांक तीन दो तक विस्तारित की जाती है। यानी जो प्रथम जो ऑनलाइन जो काउंसलिंग था, ठीक है, जो एडमिशन काउंसलिंग जो फर्स्ट राउंड था वो कब तक बढ़ाया गया, 31 तारीख जो था उसको 3 तारीख तक किया गया, ठीक है, यानी कि ती, तीन दिन और बढ़ाया गया, ठीक है, ये बढ़ाया गया है। और देखिए नीचे क्या है, वैसे अभ्यर्थी जो आवेदन में स्नातक का प्राप्त अंक प्रतिशत आरक्षण की कोटि स्नातक उत्तीर्णता विश्वविद्यालय का राज्य गलत दर्ज करने के कारण आवंटन या नामांकन से वंचित रह गए हैं, वे दिनांक तीन, ठीक है, तीन फरवरी 2021 से दिनांक 6 फरवरी 2021 तक पुनः लॉगिन कर आवश्यक सुधार अवश्य कर ले, ठीक है, सुधार कर सकते हैं। कब से कब, तीन से छः तारीख, इसके लिए भी तीन दिन का टाइम, ठीक है। चलिए फिर आगे क्या है, देखिए अभ्यर्थियों को नामांकन के समय अपने दावे के अनुरूप प्रमाण पत्र अनुशंसित संस्थानों में प्रस्तुत करना अनिवार्य है, ठीक है। फिर अतः अभ्यर्थी उस उसी आरक्षण कोटि का दावा करे जिसका प्रमाण पत्र उनके पास उपलब्ध है। वंचित अब प्रमाण पत्रों के प्रारूप परिषद के वेबसाइट पर उपलब्ध है, ठीक है। परिषद के विज्ञापन संख्या जे सी ई सी ई बी तैंतालीस उन्नीस चार दिनांक बीस एक दो हज़ार इक्कीस में प्रकाशित द्वितीय प्रकाशित द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार कार्यक्रम के तिथियों को निम्न अनुसार पुनर्निर्धारित की जाती है, ठीक है। जो पहले जो 20 तारीख को जो आया हुआ था, जो शेड्यूल बना हुआ था, उसको फिर से क्या क्या पुनर्निर्धारित कर दिया गया है, यानी उसको न्यू एक शेड्यूल बनाया गया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे तीन तारीख तक बढ़ाया डेट, क्योंकि तीन दिन के अंदर एडमिशन लेना जो 28 से 31 तारीख था, तीन से चार दिन था, उसमें एडमिशन लेना बहुत कठिन था, ठीक है, यानी बहुत ही कठिन कह लो यानी या फिर संघर्ष कर सकते हैं, स्ट्रगल का बात था, क्योंकि देखिए चार दिन सभी के पास उतना टाइम नहीं रहता है, ठीक है। तुरंत ये किया, काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाया।
फिर तुरंत तीन दिन के बाद लिस्ट निकालना, फिर चार दिन के अंदर में एडमिशन कराना थोड़ा दिक्कत पड़ता है। तो उसके लिए क्या किया गया था कि तीन दिन, मतलब तीन तारीख तीन फरवरी तक बढ़ाया गया था डेट, ठीक है, यानी तीन दिन और बढ़ाया गया था। तो देखिए उसी डेट को देखते हुए क्या क्या शेड्यूल में चेंज किया गया है। जो बीस तारीख का जो शेड्यूल था उसमें चेंजिंग आया हुआ है, ठीक है। तो जो time re reschedule for second round के लिए जो टाइम टेबल है वो इस तरह का है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो इसको देखिए क्या है, देखिए क्या क्या शेड्यूल किया गया है, यही है मेन नोटिस, आप लोग देख रहे हैं यही है। तो देखिए जो फर्स्ट एक नंबर सीरियल में है वो क्या लिखा हुआ है, ऑनलाइन एडिट इन कैटेगरी। अगर आप लोग एडिट करना चाहते हैं अपने एप्लीकेशन में तो कैटेगरी में अगर कोई गलत है तो वहाँ कर सकते हैं। कोई कोटा से आप ये अप्लाई कर किए हैं, अगर वहाँ पे अगर छूट भी गया है तो आप एडिट कर सकते हैं। फिर ऑब्टेंट मार्क्स, अगर आप कितना मार्क्स लाए हैं, ठीक है, उसमें अगर गलत है तो भी आप एडिट कर सकते हैं। फिर state of processing passing sorry passing university, यानी आप किस स्टेट से पास किए हैं, अगर वो गलत डाल दिए तो वो भी आप एडिट कर सकते हैं। बाय ऑल एलिजिबिलिटी कैंडिडेट, मतलब जितने भी जो लोग अप्लाई किए हैं सभी कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अप्लाई किए हैं वही एलिजिबल होंगे। और जो लोग एडमिशन नहीं करा पाए या फिर किसी कारण रिजेक्ट हुआ है तो वो लोग नहीं कर पाएंगे। तो जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे सभी एडिट कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों कब से कब कर पाएंगे, इसका डेट क्या था, देखिए एक फरवरी से दो फरवरी के बीच था, ठीक है। लेकिन जो नया डेट आया एक्सटेंड, ये कब का है, ये बीस जनवरी 2021 को जो शेड्यूल किया गया था सेकेंड राउंड के लिए उसका है, ठीक है। लेकिन जो नया डेट आया वो कब से कब आया, देखिए यहाँ पे सिर्फ एक से दो दिन का टाइम मिला था, ठीक है, एक से दो दिन, ठीक है। और यहाँ पे देखिए तीन से पाँच, यानी यहाँ पे आपको मिल जाता है तीन दिन, ठीक है। तो देखिए ये जो नया डेट आया इसके लिए वो कब से कब है, तीन से पाँच तारीख तक डेट है, ठीक है। फिर जो सेकेंड राउंड वाला देखिए क्या है, publication of final state merit list of second round. जो फाइनल मेरिट लिस्ट होगा, स्टेट मेरिट लिस्ट होगा, वो कब से कब तक होगा, तो वो जो डेट अनाउंसमेंट होने वाला था वो चार फरवरी को होने वाला था, ठीक है। लेकिन जो ये सेकेंड राउंड का जो मेरिट लिस्ट पब्लिश होगा वो कब होगा, ये सात फरवरी को होगा, क्योंकि न्यू शेड्यूल किया गया है, रीशेड्यूल किया गया हो उसके अनुसार, ठीक है। और जो बीस तारीख का जो शेड्यूल था, बीस जनवरी का जो शेड्यूल था उसके अनुसार चार फरवरी को होने वाला था, लेकिन ये नहीं होगा, ये होगा अब सात फरवरी को, ठीक है। यानी सभी में तीन दिन का तीन दिन का गैप हो, होते जा रहा है, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए तीसरा नंबर में देखिए क्या लिखा है, online registration and choice filling for the seat allotment, ठीक है। जो online registration and choice filling for seat allotment के लिए जो फॉर्म अप्लाई होगा ठीक है, वो कब से कब होना था सेकेंड राउंड के लिए, जो होना था पुराना डेट क्या है, छः फरवरी से आठ फरवरी होना था, ठीक है, यानी इसके लिए भी तीन दिन था। लेकिन जो अब होगा वो क्या, क्या होगा, नौ फरवरी से कब होगा, बारह फरवरी तक होगा, ठीक है। और देखिए issue of provisional seat allotment, जो सीट अलॉटमेंट आप लोग को दिया जाएगा सेकंड राउंड वालों के लिए, तो वो कब से कब था, पहले का जो डेट था वो था ग्यारह फरवरी 2021 से पंद्रह फरवरी 2021 तक, लेकिन न-, जो नया डेट आया है वो क्या है, पंद्रह फरवरी से आप बीस फरवरी तक है, ये है, ठीक है। और जो आप एडमिशन के लिए जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा वो कब से कब तक होगा, ये देखिए, ये लास्ट स्टेज पहुंच जाता है, तो देखिए कब से कब होगा। Documents verification and admission in concern institute, मतलब आपको किस इंस्टीट्यूट के लिए आपको अलॉटमेंट हुआ है उस इंस्टीट्यूट में आप, हम्म, एडमिशन कराना चाह रहे हैं, ठीक है, तो कब से कब था और जो नया डेट आया वो कब से कब है। तो ये था ग्यारह फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच था, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है, दोनों में एक ही डेट दिया हुआ था, तो एक ही दिन में निकलता, ठीक है, और उसी दिन से एडमिशन कराना था। गड़बड़ कुछ नहीं है, बस यही है कि मतलब तुरंत निकालेगा और उसी दिन से एडमिशन चालू होगा, ठीक है। इस बार भी उसी हुआ, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, मेरे अनुसार एक दिन पहले निकाल देना चाहिए, ठीक है, लेकिन उसी दिन से निकाल दे रहा है, इसीलिए मुझे गड़बड़ लग रहा है। चलिए देखिए, फिर जो नया डेट आया वो क्या है, पंद्रह फरवरी से बीस फरवरी तक, यानी जो एडमिशन होगा सेकंड, सेकेंड राउंड का वो पंद्रह फरवरी से बीस फरवरी तक होगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग को जो मैं नोटिस देने वाला था यही नोटिस है। तो दोस्तों आप लोग इसको किस तरह से मैं डाउनलोड किया आप लोग देखें, आप लोग समझ ही गए होंगे, आप लोग को बताने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग बहुत बार विजिट भी कर लिए होंगे कि जे सी ई सी बी जो वेबसाइट है झारखंड का, उसमें आप बहुत बार विजिट किए होंगे, तो आप लोग को पता होगा कि कौन कहाँ पे है। तो मैं आप लोग को दिखाया वीडियो, आप लोग इसमें भी समझ गए होंगे, उतना बताने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये प्रीवियस डेट था, लेकिन ये न्यू एक्सटेंड डेट है, तो आपको किस डेट के अनुसार चलना चाहिए, इस डेट के अनुसार आपको अब चलना पड़ेगा। जो न्यू डेट आया हुआ है इसके अनुसार आप लोग को चलना पड़ेगा। तो दोस्तों यही था अपडेट, कुछ नहीं है, ठीक है, यही था अपडेट, आप लोग को बताना था, मैं बता दिया। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को सिखाइए, अपने दोस्तों को बताइए, ठीक है। और दोस्तों इसी तरह का आपको कोई भी अपडेट पाना है, ठीक है, कोई भी अपडेट पाना है तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को दबा के रखना होगा दोस्तों। तो चलिए फटाफट बेल आइकन को दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए आप लोग को भी धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।